नमस्कार, क्या आप पूरे शरीर की बीमारी से परेशान हैं? जी हाँ, पूरे शरीर की बीमारी जैसे कि फीवर, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, चर्म रोग, ऐसी बीमारियां जो आपको पूरे शरीर में होती हैं। अगर आपका जवाब है हाँ, तो आपको आज एक वायु के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और समझना भी। उसका नाम है व्यान वायु। जी हाँ, व्यान वायु। अब जैसे कि हम आयुर्वेद में बोलते हैं कि सारी की सारी बीमारियां तीन दोषों के कारण होती हैं, वात, पित्त और कफ। दुनिया में कोई भी बीमारी हो वो इन तीनों के इम्बैलेंस या बिगड़ने के कारण ही होगी। फिर चाहे आप उसे फैटी लीवर बोले, ब्लड प्रेशर बोले, डायबिटीज़, हेयर फॉल, डाइजेशन, कुछ भी हो, वो वात पित्त कफ के बिगड़ने के कारण होती है। उसी में से वात जो है उसे सबसे ज़्यादा पावरफुल बोला गया है। नियंता च प्रणेता च मनसा, ऐसे करके शब्द है कि मन शरीर को कंट्रोल करने वाला, मन के पूरे सिस्टम को कंट्रोल करने वाला। ये जो कफ और पित्त है या आपके शरीर में जो भी धातु है, मल है, इन सबको जो कंट्रोल करने वाली पावर है उसे हम आयुर्वेद में वात बोलते हैं। ठीक, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था समान वायु के बारे में, क्योंकि ये जो वात होता है इसको पांच अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, या ऐसे बोल सकते हैं कि ये वात पांच अलग-अलग तरीके से काम करता है। वो पांच तरीके क्या है? प्राण, उदान, व्यान, समान, अपान, ऐसे इनके नाम हैं। तो लास्ट कुछ वीडियो में हमने जाना था प्राण वायु क्या होती है, समान वायु क्या होती है, और आज हम जानेंगे व्यान वायु के ऊपर, क्योंकि वात का जो सबसे पावरफुल फॉर्म कोई है या वात की जब आपको स्पीड देखनी हो, ताकत देखनी हो, तो वो व्यान वायु होती है। तो आज इस वीडियो में व्यान वायु क्या होती है, क्या-क्या काम है, क्यों बिगड़ती है, बिगड़ने पे क्या-क्या बीमारी करती है और उससे कैसे बैलेंस या ठीक रखा जाए, पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं व्यान वायु के बारे में। आप सभी ने केजीएफ मूवी देखी होगी, है ना? केजीएफ 1, केजीएफ 2 बहुत ही फेमस मूवी थी। उसमें जो रॉकी भाई होते हैं उनको क्या चाहिए रहता है? उनको एक एरिया नहीं चाहिए रहता, उनको पूरी दुनिया पे राज करना होता है। ठीक ऐसे ही अपना व्यान वायु भी है। नॉर्मली जो बाकी जो अन्य वात है वो क्या करते हैं, शरीर के कोई फिक्स एरियाज में काम करते हैं, पर व्यान वायु पूरे शरीर में घूमने वाला वायु है। इसके बारे में वाग्भट जी ने कमाल का श्लोक लिखा है, व्यानो हृदय स्थितः कृष्ण देहचारी महाजवः। अब इसके लिए जो एक विशेष शब्द वाग्भट जी बोलते हैं वो बोलते हैं महाजवः, मतलब एकदम स्पीड से, ऐसी स्पीड जो हम सोच भी नहीं सकते, उतनी ज़्यादा स्पीड से पूरे शरीर में घूमने वाला, जो काम करने वाला अगर कोई वायु है तो वो व्यान वायु है। इसे एक एग्जाम्पल से पहले आराम से समझने की कोशिश करें। देखिए, आपने श्वास ली, ठीक, श्वास लेने के बाद अब जो वो ऑक्सीजन था वो आपके फेफड़ों में गया, ठीक है, एल्वोलाइज में गया, या जो एयर सेक्स होते हैं उनमें गया, या आम बोलचाल की भाषा में बोले तो फेफड़े में गया, ठीक। अब वो फेफड़े में जाने के बाद ऑक्सीजन तो वहाँ गया है, बट सपोज कि आप वॉकिंग कर रहे हैं और आपके जो पैर की मसल्स हैं, आपके जो पैर के सेल्स हैं, उनको ऑक्सीजन चाहिए, तो वो ऑक्सीजन मिलेगा कहाँ से? तो ये जो आपने ऑक्सीजन लिया तो था फेफड़ों में, बट उसको हार्ट के थ्रू पूरे शरीर में ले जाना, ये काम है आपके व्यान वायु का। अब केवल ऑक्सीजन ही नहीं, वहाँ का जो कार्बन डाइऑक्साइड था वो कैसे आएगा, तो उसको भी खींच के ले आना और बाहर निकलना, ये भी काम व्यान वायु का है। पर हमारा शरीर केवल ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड पे तो नहीं चलता। आपके जो हर एक सेल्स हैं, जैसे दिमाग के न्यूरॉन्स हैं या किडनी के सेल्स हैं या आपके बॉडी में कोई भी जो एक एक सेल जिंदा है, उसको कुछ नरिशमेंट भी तो चाहिए। ऐसा तो है नहीं केवल हवा खा के, मतलब ऑक्सीजन खा के जिंदा रह जाएगा। तो आप जो खाना खाते हो वो खाना आपके पेट में गया, पेट में जाने के बाद समान वायु ने पाचक पित्त की मदद से, या आम बोलचाल की भाषा में बोले तो वो खाना हजम हो गया। अब ये खाना हजम होने के बाद जो भी उसका नरिशमेंट वाला पार्ट बना है, या जो धातुएं बनी है, या न्यूट्रिशन जो भी है, वो हर एक सेल के अंदर लेके जाना ताकि वो जिंदा रहे, ये काम व्यान वायु का है। तो महाजव मतलब पूरे नरिशमेंट करना, पूरे शरीर में चीज़ों को घुमाते रहना, घुमाते रहना, वो भी एकदम स्पीड से, ये वाला जो काम है वो आपके शरीर में व्यान वायु करती है। अब ये व्यान वायु बनती कैसे है, सबसे पहले हम जान लेते हैं। तो व्यान वायु को हम विशेष शब्द जो वाग्भट जी ने दिया है वो है महाजवह। व्यान वायु का कॉम्बिनेशन पंच महाभूत के आधार पर बोले, इसमें भी कुछ वैद्य अलग अलग राय रखते हैं, पर जो सही लगता है वो ये है कि आकाश महाभूत और वायु महाभूत, ये दो महाभूत के कॉम्बिनेशन से बनने वाली ये व्यान वायु होती है। क्योंकि जो वात होता है उसको पूरे स्पीड से अगर काम करना है व्यान वायु को शरीर में, तो उसे कहीं भी कोई अवरोध नहीं चाहिए, मतलब कहीं भी कोई उसको डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए कि कोई रोके, कोई पूछे भाई कहाँ जा रहा है, क्या जा रहा है, क्योंकि उसको ऑल टाइम सप्लाई चालू रखना है। इसलिए आकाश महाभूत का जो स्पेस है, आकाश महाभूत क्या है, वो किसी को रोकता नहीं, वो एकदम खालीपन है। तो आकाश और वायु, ये दो चीज़ों के कॉम्बिनेशन से आपके शरीर में व्यान वायु बनती है। अब सवाल ये उठता है ये रहती कहाँ है, तो इसका दो स्थान है। एक तो आपके हृदय में, जी हाँ, हार्ट। हार्ट या हृदय सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। जी हाँ, अगर आप लव में हैं तो भी और अगर आप बीमार हैं तो भी। क्यों? क्योंकि इसमें कोई एक दो चीज़ नहीं रहती। इसके अंदर आपकी प्राण वायु है, व्यान वायु है, इसके अंदर आपका साधक पित्त है, पर ओज है, ऐसे मन है, बहुत सारी चीज़ें आपके हृदय के अंदर भरी पड़ी हुई हैं। तो व्यान वायु के रहने की जो जगह है वो है आपका हृदय, बट इसका काम पूरे शरीर में होते रहता है। एक ऐसी वायु है कि घर पे ज़्यादा आपको मिलेगी नहीं। जैसे कोई आपको आकर पूछे कि आपका एड्रेस क्या है, तो आप घर बता देंगे, पर आप काम हमेशा फील्ड में करते रहते हैं। सपोज कि आप सेल्समैन हैं तो आप हमेशा जैसे घूमते रहते हैं, बस वैसे ही व्यान वायु 24 घंटा तीन पैंसठ दिन पूरे शरीर में घूमते रहना घूमते रहना, यही इसका काम है। इसके काम को वाग्भट जी ने अष्टांग जो संग्रह नाम का ग्रंथ है या संहिता है, उसमें बहुत ही कमाल के उसमें बहुत ही कमाल के तरीके से बताया है। तो वो एक श्लोक अगर आप समझ जाएंगे तो व्यान वायु का पूरे का पूरा काम आप समझ जाएंगे। चलिए देखते हैं उन्होंने क्या बोला है उस श्लोक में। सबसे पहले तो वो बोलते हैं व्यानो हृदय स्थितः, कि व्यान जो वायु है वो आपके हृदय में रहती है। आगे उन्होंने कहा है कृत्स्न देहचर शीघ्रतर गति, मतलब पूरे शरीर में शीघ्रतर गति, मतलब एकदम स्पीड से घूमने, कोई भी चीज को जो सप्लाई करने का डिपार्टमेंट है वो इस व्यान वायु का है। केवल घूमना नहीं, एकदम स्पीड में, एकदम रैपिडली घूमने का काम उसका है। फिर वो आगे श्लोक में कहते हैं गात्र प्रसारण आकुंचना, जैसे कि अब ये है, ठीक है, आप बोलेंगे बॉडी बनाना क्यों चालू कर दिया वीडियो बनाते बनाते। ये जो आपके हाथ का है, ऐसे संकोच होना, सीधा होना, संकोच होना, सीधा होना, ये जो काम है वो आपके शरीर में व्यान वायु का है। या फिर प्रसारण आकुंचन, ये जो दो शब्द है, मतलब अब आपके शरीर में जो कोई भी वॉल्व है, जैसे आपका हार्ट है, हार्ट क्या करता है, हार्ट का कुछ इस तरह रिदमिक मूवमेंट होते रहता है, लब डब लब डब ऐसे करके कहा जाता है। तो ये जो हार्ट का बंद चालू बंद चालू बंद चालू, ये जो होते रहना है, प्रसारण आकुंचन प्रसारण आकुंचन प्रसारण आकुंचन, ये पूरे का पूरा जो डिपार्टमेंट है वो व्यान वायु का है, ठीक। या फिर आपके शरीर की कोई भी, जैसे आप इसे ऐसे कर रहे हैं, ठीक, ये व्यान वायु के कारण, ये जो आप कर रहे हैं व्यान वायु के कारण, ये जो मूवमेंट है व्यान वायु के कारण। तो शरीर में कोई भी चीज का फैलना, कोई भी चीज का सिकुड़ जाना, ये फैलना सिकुड़ जाना फैलना सिकुड़ जाना, ये पूरे का पूरा जो डिपार्टमेंट या जो कंट्रोल है वो आपके शरीर में व्यान वायु करती है। जैसे कि आप अब खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद आपके शरीर में बहुत सारे वॉल है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे गैस्ट्रिक स्पिंचर नाम की एक चीज़ होती है, या आम बोलचाल की भाषा में बोले तो एक पेट की जो वॉल है। अब ये जो वॉल जब खुलेगी तब आपका खाना अंदर जाएगा, और जैसे ही खाना अंदर जाएगा तो ये वॉल बंद हो जाएगी, ठीक, ताकि जो अंदर का एसिड है वो ऊपर ना आए। अब जिनको जी ई आर डी इस तरह की बीमारी होती है, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, इसमें क्या होता है कि जो आपकी ये वॉल होती है, पेट की वॉल, वो थोड़ी सी ढीली हो जाती है। वो ढीली होने के कारण क्या होता है कि जो अंदर का पेट का एसिड है वो ऊपर की तरफ आपको आने लग जाता है। तो क्या बिगड़ गया? व्यान वायु बिगड़ गया। ऐसे ही जो आपके हार्ट के जो वॉल्स हैं, ठीक है, मिट्रल वॉल है या बाइकस्पिड वॉल है, इस तरह की जो, या ट्राइकस्पिड वॉल्स है, इस तरह की जो वॉल है उन वॉल्स का बंद होना खुलना, क्योंकि आपके शरीर से जो भी ब्लड आ रहा है या जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके हार्ट में जा रहा है और हार्ट के थ्रू पूरे बॉडी में सप्लाई हो रहा है, तो वो उन्हीं वॉल्स के बंद होने खुलने, बंद होने खुलने, उसमें उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जब भी, भी ये वॉल बिगड़ जाएगी तो आप देखेंगे कि आपको हार्ट की तकलीफ होने लग जाएगी। कई बार आपने सुना भी होगा कि डॉक्टर बोलते भाई आपके हार्ट का वॉल बिगड़ गया है, अब उसको ठीक करने की ज़रूरत होगी। ठीक ऐसे ही जो आपका पेट साफ होता है, पेट साफ होते समय वहाँ पे भी जो एक वॉल है अगर वो ढीली हो जाएगी तो आपकी जो स्टूल होल्डिंग कैपेसिटी है वो कमज़ोर हो जाएगी। तो ऐसे शरीर में आपके बहुत सारी जो चीज़ें हैं जो कि बंद होती हैं खुलती हैं, बंद होती हैं खुलती हैं, उन सारी चीज़ों का बंद होना खुलना ये पूरे का पूरा कंट्रोल व्यान वायु का है। और जब भी इनके बंद होने या खुलने का कंट्रोल आपका छूट जाएगा या किसी भी कारण बिगड़ जाएगा तो आपको समझ जाना चाहिए कि शरीर में व्यान वायु बिगड़ गई है। या यूरिन लीकेज में क्या होता है कि वहाँ की जो वॉल है ढीली हो गई, मतलब क्या बिगड़ गया है, व्यान वायु बिगड़ गया है। या फिर और आसान भाषा में जानना हो तो आपके हार्ट जो आप जिंदा हैं, क्यों जिंदा हैं कि जब से आप पैदा हुए हैं और जब तक आप जिंदा रहेंगे तब तक आपका हार्ट रिदमिक जो ये बंद हो रहा है खुल रहा है, बंद हो रहा है खुल रहा है, या कॉन्ट्रैक्शन रिलेक्शन कॉन्ट्रैक्शन रिलेक्शन, ये जो मूवमेंट है ये रिदम में कंट्रोल करने का पूरा काम व्यान वायु का है। फिर ये व्यान वायु एक और काम क्या करती है कि आपके शरीर में हर एक सेल को ऑक्सीजन तो सप्लाई करती ही है, साथ ही साथ जो भी नरिशमेंट करना है कि आप जो भी खाना खा रहे हैं उस खाने के अंदर से जो भी धातुएं बनेगी या जो भी काम की चीज़ें हैं, जैसे कि आपने खजूर खा लिया, अब उस खजूर के अंदर में जो जो फ़ायदेमंद चीज़ है उन सारी चीज़ों को लेके हर एक सेल तक सप्लाई करना ताकि वो सेल जिंदा भी रहे और हेल्दी भी रहे, ये आपका काम, ये ये पूरे का पूरा काम व्यान वायु का है। फिर वाग्भट जी एक और शब्द कहते हैं उत्क्षेप अवक्षेप, ये दोनों काम भी व्यान वायु का है। मतलब ऊपर ले जाना नीचे ले जाना, ऊपर ले जाना नीचे ले जाना, बंद चालू बंद चालू तो था ही, बट ऊपर नीचे आपने वो थ्री इडियट मूवी में देखा होगा जिसमें वो हीरो पैंट की जीप को लेके बंद चालू बंद चालू up down up down up down करते रहता है। तो ये जो अप डाउन अप डाउन काम है ये आपके शरीर में व्यान वायु का है। तो आप समझो कि आप जंप मारते हो, जैसे कि आपने ऐसे जंप मारा तो ये जो ऊपर गए थे और नीचे आए थे, या आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं उतरते हैं, तो शरीर में चीज़ों को ऊपर नीचे ऊपर नीचे करना या शरीर को ऊपर नीचे करना, या आपका खून नीचे जा रहा है नीचे से फिर ऊपर आ रहा है फिर नीचे ऊपर नीचे ऊपर, तो कोई भी चीज़ को बंद होना खुलना, ऊपर ले जाना नीचे ले जाना, ये पूरा डिपार्टमेंट व्यान वायु का है। और एक शब्द कहते हैं गमन।
गमन अर्थात किसी भी प्रकार की शरीर में एक्टिविटी होना, किसी भी प्रकार के शरीर में जो मूवमेंट्स होते हैं उनका जो कंट्रोल करने का काम है वो व्यान वायु का है। जैसे कि आप चलते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, अब ये जो व्यान वायु अगर आपकी बिगड़ जाएगी, जैसे कि पैरालिसिस जैसी बीमारियां हैं, तो आप एक ही जगह पे पड़े हुए रहोगे, आप उठ ही नहीं पाओगे। या अगर आपके व्यान वायु, यहाँ की व्यान वायु बिगड़ गई तो आप कोई चीज़ को उठाना चाहते हो, नहीं उठा पाओगे, जिनका ये सब टेढ़ा हो जाता है। क्यों? व्यान वायु की खराबी के कारण। आमवात जैसी जो बीमारियां आपने देखी होगी कि आमवात में आदमी का हाथ ऐसा टेढ़ा हो गया रहता है और फिर वो कई सारे मूवमेंट खुद से, कई लोग ऐसे खाना भी नहीं खा पाते। तो ये जो सारा ऐसा टेढ़ा हो जाने का जो काम है वो व्यान वायु के बिगड़ जाने के कारण है। तो गमन अर्थात शरीर में कोई भी एक्टिविटी हो रही है या आप कुछ भी एक्टिविटी कर रहे हो, उसका जो कंट्रोल है वो आपके शरीर में व्यान वायु करती है। तभी तो वात का जो डेफिनेशन हो क्या है, वा गति गंधनियोर्ति वातः। गति जो आपके शारीरिक काम है, जैसे उठना, बैठना, चलना, फिरना, खाना, ये सारे काम, और जो आपके दिमागी काम है, जो नर्व्स का एक्शन है, वो सारे का सारा कंट्रोल आपके शरीर में वात या फिर व्यान वायु करती है। फिर एक और विशेष बात कहते हैं उन्मेष निमेष। अब ये क्या हुआ, ये आपकी जो आंखें हैं जो बंद होती हैं खुलती हैं, आप जो ये पलक झपकाने का काम करते हो, बंद चालू बंद चालू बंद चालू, ये आंख हमेशा बंद जो चालू हो रही है, ये भी जो डिपार्टमेंट है वो व्यान वायु का है। तो जब भी, भी आपकी आंखें फड़कने लग जाए, या प्रॉपर कई लोगों को एक टोसिस नाम की बीमारी होती है जिसमें आंख की पलकें लटक जाती, पुतलियां लटक जाती हैं, तो ये आंखों की जब पुतलियों से रिलेटेड कोई भी तकलीफ हो या आपकी आंखों की पलकें झपके, तो समझ जाना व्यान वायु का वहाँ पे काम चालू है। अब इतना सारा आयुर्वेद सुनने के बाद बहुत सारे लोगों को जंभा आ रही होगी। जंभा आ रही मतलब मुंह फाड़ रहे होंगे, हाँ, पका दिया यार, क्या व्यान वायु वायु कितना कर रहा है। तो ऐसे लोग जो मुंह फाड़ने का काम कर रहे हैं या जिसे यॉर्निंग कहते हैं, ये काम भी व्यान वायु का है। जी हाँ, तो आप में से ऐसे लोग जो मुंह फाड़ अगर रहे होंगे कुछ लोग, तो समझ जाइए कि वहाँ भी व्यान वायु का डिपार्टमेंट है, क्योंकि मुंह का खुलना और श्वास लेना और मुंह का बंद होना, तो ये खुलना बंद होना, ये डिपार्टमेंट भी व्यान वायु का है। आगे वाग्भट जी शब्द कहते हैं अन्न आस्वादन स्रोतो विशोधन, खाने का टेस्ट फील होना, जैसे कि आपने गर्मा गर्म जलेबी, भजिया, वड़ा पाव, समोसा, चाइनीज़, मोमो, फ्रेंची, जो भी आपको पसंद हो, इडली, डोसा, गाठिया, फाफड़ा, ढोकला वोकला, जो भी, ठीक।
अब उसको लेके आपने मुंह में रखा, अब ये रखने के बाद जो उसका टेस्ट फील होता है कि वो मीठा है, खट्टा है, नमकीन है, तीखा है, कड़वा है, कसैला है, गरम है कि ठंडा है, खाने में मज़ेदार है कि बकवास है, ये सारे के सारे जो टेस्ट, ये जो सिग्नल, आपकी जीभ का सिग्नल आपके दिमाग तक जाना और दिमाग बोलेगा वाह मस्त है तो अंदर लेते जाओ और मज़े से खाओ, या नहीं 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 बहुत कड़वा है, बहुत ख़राब है तो मत खाओ या उसको थूक दो। ये सारा सिग्नल जो दिमाग को जाना है, पता होना कि खाना स्वादिष्ट है या खाना एकदम रद्दी बकवास है, ये अन्न आस्वादन, ये जो डिपार्टमेंट है वो भी व्यान वायु का काम है। तो ऐसे लोग जो बोलते हैं हमें खाने में मज़ा नहीं आता, खाने में टेस्ट नहीं आता है, खाने का कुछ स्वाद ही पता नहीं चलता है, या हमें खाने में ना जब तक ऊपर से हम ज़्यादा नमक ना डाल दे, थोड़ा नींबू मसाला तीखा तला हुआ एकदम मिर्ची विर्ची ना डाल दे, तब तक हमारी जीभ को टेस्ट नहीं फील होता या मज़ा नहीं आता। तो वो बता रहे हैं कि उनके शरीर में व्यान वायु है वो बिगड़ गई है और व्यान वायु बिगड़ने के कारण आपको खाने में स्वाद नहीं आएगा। अगर आपकी व्यान वायु बहुत अच्छी है तो आप खाने के मज़े लेते रहेंगे। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द वाग्भट जी बोलते हैं व्यान वायु की इंपॉर्टेंस बताते हुए कि स्रोतो विशोधन। स्रोतो विशोधन क्या होता है? आपकी जो चैनल, अब आपका शरीर क्या है, तो आयुर्वेद में ऐसे कहा गया है कि जो हमारा शरीर है वो कुछ नहीं, केवल बहुत सारे चैनल्स, बहुत सारे जो सिस्टम है उससे बना हुआ हमारा शरीर है। ठीक, श्रोतोमय अयम पुरुषः, ऐसे करके कुछ श्लोक है कि हमारे शरीर में असंख्य चैनल्स है, असंख्य सिस्टम है। ठीक, जैसे कि आप खाना, अन्न वह स्रोतस, उसमें उसका मतलब क्या हुआ कि आपके खाना खाने का एक सिस्टम है कि आप खाना लेते हो, मुंह से खाते हो, फिर उसका पाचन होता है, फिर उसमें से जो काम की चीज़ें हैं वो शरीर ले लेता है और वेस्ट प्रोडक्ट को निकाल देता है। ठीक, तो ये अन्न वह स्रोतस हुआ। ऐसे ही आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, यूरिनरी सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, श्वास लेने का मतलब अलग सा सिस्टम है, यूरिन होने का एक अलग सा सिस्टम है, खून के घूमने का एक अलग से सिस्टम है, पसीना निकलने का एक सिस्टम है। तो ऐसे आयुर्वेद में कहा गया है कि असंख्य चैनल, मतलब आप गिन नहीं सकते इतने सारे सिस्टम या चैनल है। ठीक, ये जो चैनल्स आपके शरीर में है, अगर इनके अंदर खराबी हो जाएगी तो क्या होगा, आपको ब्लॉकेज होने लग जाएगा। ठीक है, मतलब कोई भी चैनल, जैसे आपके घर की एक नली है या नाला है, आप घर में पानी वानी यूज़ करते हो, बर्तन धोते हो, नहाते वहाते हो, तो वो जो खराब पानी या होता है वो उन नालों से निकल के गटर से होते हुए बाहर चला जाता है। अगर वो जो गटर या वो नाला है उसमें ब्लॉकेज हो जाए तो क्या हो जाएगा, तो जो पानी है वो घर में ही इकट्ठा होने लग जाएगा। तो आप क्या करते हैं कि हमेशा देखते रहते हैं कि भाई नाला साफ तो है, पानी जा तो रहा है ठीक से। वैसे ही आपके शरीर में ये जो इतने सारे चैनल्स हैं, श्वास लेने का, यूरिन होने का, खाने का, पचाने का, बाकी अलग-अलग जो सिस्टम है, उनकी क्लीनिंग करते रहना, उनकी कंटिन्यू सफाई करते रहने का जो काम है वो व्यान वायु का है। जैसे कि समझो आप वॉकिंग कर रहे हो, ठीक, वॉकिंग करते समय आपके पैर की जो मसल्स है या वहाँ के सेल्स हैं वो काम कर रहे हैं। अब काम करते करते वहाँ पे जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है, जो भी वहाँ पे मल बनेगा, तो एक तो वो नरिशमेंट कर ही रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है और बाकी काम की चीज़ें दे रहा है, पर वहाँ का जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको खींच के लेके आना और उसकी कंटिन्यू सफाई करते रहना ताकि वो वाले सिस्टम खराब ना हो जाए, ये काम व्यान वायु का। आप श्वास ले रहे हैं, पर श्वास लेने का ये सिस्टम ठीक से चलते रहे, इसमें कहीं से भी गलती से कोई गंदगी इकट्ठा ना हो जाए, तो कंटिन्यू जो क्लीनिंग करने का डिपार्टमेंट है वो आपके शरीर में व्यान वायु करती है। या फिर मॉडर्न शब्दों में कहें तो जो आपके शरीर का कार्बन डाइऑक्साइड है, क्रिएटिनिन है, बाइल है, यूरिया है, इस तरह के जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको कंटिन्यू क्लीनिंग, मतलब उनको शरीर में उनका एक तो बैलेंस रखना और जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको निकालते रहना, ये सारी की सारी जो क्लीनिंग का डिपार्टमेंट है वो व्यान वायु का है। फिर वाग्भट जी आगे शब्द कहते हैं श्वेत अश्रक श्रवणादि क्रियाओं कि शरीर का पसीना निकलना, ठीक है, ये भी जो काम है व्यान वायु का है। कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, आपने तो पसीने के बारे में समान वायु के टाइम पे बोला था। समान वायु क्या करता है, वो प्रोडक्शन करने का काम करता है, ठीक, पर इसको अलग-अलग जगह से निकालना, जैसे कि आपके पैर जब ज़्यादा काम कर रहे हैं तो पैर से जो पसीना निकलता है, ठीक है, या आपको जो अंडर आर्म्स कई बार गर्मी हो जाती है वहाँ से पसीना निकलता है, या प्राइवेट पार्ट से कई बार वहाँ पे गर्मी होने के बाद वहाँ से जो पसीना निकलता है, तो पूरे शरीर से जो स्वेटिंग निकालने का काम है, प्रोडक्शन तो समान वायु ने कर दिया, बट उसको जो निकालना है वो जो डिपार्टमेंट है, पूरे शरीर वाला डिपार्टमेंट, वो व्यान वायु का है। या मॉडर्न शब्दों में कहें तो जो भी मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उसको स्वेट के थ्रू, उसको पसीने के थ्रू शरीर से बाहर निकालना, ये डिपार्टमेंट व्यान वायु का है। आगे वाग्भट जी कहते हैं आश्रक श्रवण, ब्लड का सर्कुलेशन होते रहना, खून का पूरे शरीर में हर जगह पहुंचते रहना, ये भी डिपार्टमेंट आपकी व्यान वायु का है। क्योंकि जो सात धातुएं आयुर्वेद में बोली गई हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, उसमें से जो रक्त धातु होती है उससे आयुर्वेद में जीवन कहा गया है कि भाई रक्त धातु आपकी लाइफ है या आपका जीवन है। तो आप समझो कि बैठ के ऑफिस में कुछ सोच रहे हो या घर में बैठ के कुछ सोच रहे हो, तो अब आपके जो न्यूरॉन्स हैं उनको भी कंटिन्यू ब्लड सप्लाई चाहिए, उनको भी ऑक्सीजन चाहिए ताकि जिंदा रहना है। तो हर, तो चाहे सिर के आपके न्यूरॉन्स हो या पैर के तलवे के आपके जो सेल्स हो, हर एक चीज़ को कंटिन्यू सप्लाई करते रहना, कंटिन्यू वहाँ पे ब्लड पहुँचाते रहना, ये जो डिपार्टमेंट है व्यान वायु का है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट या बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द यौनौ च शुक्र प्रतिपादनौ, ऐसे करके उन्होंने शब्द बोला है कि अब आजकल इनफर्टिलिटी के बहुत सारे पेशेंट्स हमें देखने मिलते हैं, ठीक, कि शादी हो गई है, शादी होने के बाद दो, पाँच, दस, पंद्रह साल हो गई, बट रिलेशनशिप भी बनाते हैं बट बच्चा नहीं हो रहा है, तो क्या करें? तो वाग्भट जी कहते हैं कि यहाँ पर भी आपको व्यान वायु का कुछ ना कुछ काम बिगड़ा होगा, तभी जो गर्भधारण नहीं हो रहा है या बच्चा पैदा नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि जब रिलेशन बनाते हैं, संबंध बनाते हैं, संबंध बनाने के बाद जो शुक्र धातु निकलती है पुरुषों की, ठीक, शुक्र धातु निकलने के बाद अब महिलाओं में जो बीज होता है, ठीक है, या ओवम जो होता है, तो इस sperm को या फिर इस शुक्र को उस बीज तक ले जाना, ठीक है, ये जो काम है, और ये हमें दिखने में लगता होगा कि छोटा सा ही तो जगह है, पर आपके शुक्र बहुत छोटे होते हैं और उनको बहुत सारी यात्रा करके उस बीज तक या उस ओवम तक पहुंचना पड़ता है, और पहुंचने के बाद मुश्किल से कोई एक या दो कुछ जो शुक्राणु है वो अंदर एंट्री कर पाते हैं, बाकी सब मर जाते हैं, ठीक। तो वो जो एंट्री करने के बाद ही गर्भधारण होता है। अब अपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि रिलेशन बनाने के बाद उस शुक्र को ऊपर की तरफ आना है और ट्रैवल करते करते उस जो बीज है, ओवम है, स्त्री का जो बीज है जिसे कि ओवम बोलते हैं, वहां तक पहुंचना है। तो पुरुष के शुक्र को स्त्री के बीज तक पहुंचने के लिए ये जो एक्टिविटी करनी है, ये जो फोर्स है या ये जो डिस्टेंस ट्रेवल करना है, ये डिपार्टमेंट किसका है? व्यान वायु का, कि शुक्र धातु को बीज तक पहुंचाना। अगर ये व्यान वायु बिगड़ी हुई रही तो जो शुक्र है वो उस बीज तक, ओवम तक या sperm जो है ओवम तक नहीं पहुंच पाएगा, और आप देखेंगे इनफर्टिलिटी या फिर बच्चा नहीं हो रहा है, या शादी के बहुत साल हो गए फिर भी बच्चा पैदा नहीं हो रहा है, रिपोर्ट सारी नॉर्मल आ रही है फिर भी कुछ रिजल्ट्स नहीं मिल रहा है, इस तरह की कंप्लेंट करते हुए कपल्स मिलते हैं। तो इसे ही आर्टिफिशियली क्या किया जाता है, जो कि आईवीएफ और बाकी जिस तरह की चिकित्साएं हैं, कि जो काम व्यान वायु को करना चाहिए वो आर्टिफिशियल वो करते हैं, ठीक। तो गर्भ धारण करना, शुक्र का बीज तक पहुंचाना, ये जो डिपार्टमेंट है वो आपके शरीर में व्यान वायु करती है। और वाग्भट जी ने कमाल का शब्द कहा है, विभज्य च अन्नस्य किट्ट, मतलब जो आपने खाना खाया है वो खाना खाने के बाद समान वायु की मदद से, इसमें समान वायु का भी डिपार्टमेंट है, जो काम की चीज़ है, खाना खाने के बाद उसका जठर अग्नि से पाचन हुआ, या आम बोलचाल की भाषा में बोले तो खाना खाया, खाना हजम हो गया। अब हजम होने के बाद इसका जो दो पार्ट बनेगा, एक सार भाग, सार मतलब जो न्यूट्रिशनल पार्ट है, जो काम की चीज़ है, जो अच्छी चीज़ है, जो कि पूरे शरीर के पास जाएगी और आपको हेल्दी रखेगी, आपके शरीर को ताकतवर बनाएगी वो, और दूसरा वेस्ट प्रोडक्ट, मल भाग, जो कि काम का नहीं है, जिसे कि आगे शरीर निकाल देगा। तो ये जो सार और किट, मतलब काम की चीज़ और बिना काम की चीज़, इनका बनना और इनको डिवाइड करना कि भाई ये ये काम की चीज़ है और ये काम की चीज़ नहीं है, ये जो काम है वो आपके बॉडी में व्यान वायु और समान वायु मिलके करते हैं। और डिवाइड हो जाने के बाद जो काम की चीज़ें हैं उनको पूरे शरीर में, उनको पूरे शरीर में, पहली बात तो हृदय में वो जाएगा, हार्ट में जाके फिर ब्लड के थ्रू खून की मदद से पूरे शरीर में सप्लाई करने का जो काम है वो व्यान वायु करता है। और last but not the least जो इसका काम है, क्रमशः धातु तर्पयंती, कि आपके शरीर में जो सारी की सारी धातुएं हैं उनका नरिशमेंट करते जाना, ये भी काम इसी का है। कि जैसे आपने खाना खा लिया, खाना खाने के बाद अब वो पाचन होके काम की चीज़ बनी, वेस्ट प्रोडक्ट बना। अब ये काम की चीज़ के बाद इससे ही रस धातु बनेगी, रस धातु के बनने के बाद उससे रक्त धातु, फिर मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, तो ऐसे हर एक धातु का बनना, तो ये जो बनाने का काम है कि हर एक धातु ठीक से बनती रहे, क्योंकि रोज़ आपके शरीर में शुक्र बन रहा है, रोज़ आप एक्टिविटी करते हैं तो आपकी बॉडी में जो भी बोन्स जो है या फिर बोन्स का जो भी डीजनरेशन होता है उसको रिपेयर करना, रोज़ नया खून बनाने का काम करना, या समझो आप जिम गए और जिम जाके बहुत सारा आपने बाइसेप कर्ल्स कर लिया, तो उस मसल्स का एक तो आपने जब व्यायाम किया तब वो व्यान वायु ने वहाँ काम किया, उसको कंटिन्यू ऑक्सीजन पहुँचा पहुँचा के, फिर ये जो बाइसेप आपकी अब वहाँ आपने मसल्स के फाइबर ब्रेक किए थे, उस मसल्स के फाइबर को फिर से रिपेयर करने का काम करना, ताकि जब आप अगली बार जिम जाके फिर से बाइसेप कर्ल करोगे या व्यायाम करोगे तो वो मसल्स और स्ट्रांग बनी रहे। तो ये पूरे का पूरा जो डिपार्टमेंट या काम है वो व्यान वायु का है। यहाँ कहीं भी व्यान वायु बिगड़ा तो ये सारी की सारी एक्टिविटी आपकी बिगड़ जाएगी। तो चलिए आते हैं नेक्स्ट सवाल पे कि इतनी इंपॉर्टेंट या पूरे शरीर के इतने सारे काम करने वाली ये व्यान वायु आखिर बिगड़ती क्यों है। इसके बारे में भी वाग्भट जी ने दो लाइन का एक कमाल का श्लोक लिखा है, व्यानो अतिगमन ध्यान क्रीड़ा विषम चेष्टित है, ऐसे करके शब्द लिखा है कि व्यानो अतिगमन। अब अतिगमन मतलब बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज या बहुत ज़्यादा किसी भी प्रकार के व्यायाम करना, जब जब आप ये करेंगे तब तब व्यान वायु बिगड़ जाएगी। कैसे? अब व्यान वायु का काम क्या है? तो ये पूरे शरीर में घूमती रहती है, ये तो हम समझ गए, पूरे बॉडी में चीज़ों को सप्लाई करना, जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको लेके आना, ये सब डिपार्टमेंट व्यान वायु का है। तो जब भी भी आप अपनी एक्टिविटी बढ़ा देंगे तब क्या होगा, तब व्यान वायु का लोड बढ़ जाएगा। ठीक, जैसे कि आप बैठे हैं, ठीक है, आपके बॉडी में ब्लड सप्लाई ये सब चल रहा है, अब उठ के आप चलना चालू कर दें, तो जब आप चलने लगेंगे तो क्या होगा, चलते समय क्या होगा, आपके शरीर में ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाएगी। ठीक है, जो भी जैसे पैर की मसल्स काम कर रही है या आपके हाथ जो आप ऐसे आगे पीछे करेंगे, ठीक है, उसको कोऑर्डिनेट करने के लिए जो भी मसल्स वहाँ पे काम करेगी, उन सारी मसल्स को ऑक्सीजन लगेगा, उन सारे सेल्स को नरिशमेंट लगेगा, तो व्यान वायु को अपना काम बढ़ाना पड़ेगा, थोड़ी स्पीड और बढ़ानी पड़ेगी। चलते चलते फिर समझो कि आप थोड़ी सी ऐसी जॉगिंग करने चालू कर दिए, ठीक है। तो जॉगिंग जब आप करने लगेंगे, आप देखेंगे व्यान वायु को अपना और काम बढ़ाना पड़ेगा। फिर थोड़ी देर बाद आप जोर से भागने लग गए किसी भी कारण से, तो ये जो भागने का आपने काम चालू कर दिया, आप देखेंगे थोड़ी देर बाद आपकी श्वास ऐसे फूलने लग जाएगी या पूरी बॉडी से पसीना आने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि व्यान वायु का काम बहुत ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि सप्लाई बहुत ज़्यादा चाहिए सारे मसल्स को या सारे जो भी सेल्स वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको ऑक्सीजन भी चाहिए, उनको कंटिन्यूअस नरिशमेंट भी चाहिए, तो इसलिए व्यान वायु का काम बढ़ गया। तो कोई ऐसा बोलेगा अच्छा व्यायाम करने से, एक्टिविटी करने से व्यान वायु बिगड़ रही है क्या? ओहो, तो मैं क्या करता हूँ कि आराम से घर पे बैठ के काम वाम छोड़ के रेस्ट करता हूँ, व्यान वायु खराब ही नहीं होगी, पूरे शरीर में कोई बीमारी नहीं होगी। नहीं, अतिगमन व्यायाम जरूरी है, बट जब आप इसकी अति करने लग जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा ओवर वर्क या फिर बहुत ही ज़्यादा अपने आप को थकाने लग जाएंगे, बहुत ज़्यादा व्यायाम करने लगेंगे, रेस्ट जो है आराम कम करेंगे और व्यायाम कई गुना ज़्यादा बढ़ा देंगे, तो वाग्भट जी बोलते हैं कि भाई व्यान वायु तो आपकी बिगड़ेगी। और एक चीज़ होती है, जब आप कभी भी ज़्यादा एक्टिविटी करते हो, जो नरिशमेंट का डिपार्टमेंट है वो सारी धातुओं में रस धातु का है, और जो कोई भी आपके शरीर के सेल्स को जिंदा रखना है वो रक्त धातु का है। तो जब भी आप बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं, रेस्ट बहुत कम करते हैं, व्यायाम बहुत ज़्यादा करते हैं, तो कंटिन्यू नरिशमेंट का वहाँ, वहाँ पे होना चाहिए। ये रस धातु का काम है। व्यान वायु बिगड़ने के कारण रस धातु भी खराब हो जाएगी। ये जो भी लोग ऐसे बोलते हैं कि उनका पल्स रेट ऊपर नीचे हो जाता है या हार्ट बीट अचानक से बढ़ जाती है, कम हो जाती है, ये सारी बीमारी किसकी है? व्यान वायु के बिगड़ने के कारण। प्लस आप बहुत ज़्यादा जब आप व्यायाम करते हैं और रेस्ट बहुत कम रहता है और प्रॉपर आप न्यूट्रिशन नहीं लेते, तो रस धातु का क्षय होता है, जिसके कारण आपको थकान लगना, चक्कर आना, आवाज़ सुन के चिड़चिड़ापन होना, गुस्सा होना, इस तरह की तकलीफ होने लग जाती है। इसलिए जो भी आप इंड्योरेंस एथलीट देखेंगे, ऐसे एथलीट कि जो एक ही एक्टिविटी को बहुत लंबे टाइम तक करते रहते हैं, जैसे कि 100 किलोमीटर कोई रन करता है या मैराथन, अल्ट्रा मैराथन, ये जो आपको रनर, अ, रनिंग करते हुए आपको ऐसे मिलेंगे, उनका आप देखेंगे कि व्यान वायु इतना ज़्यादा ट्रेन हो चुका होता है कि उनका पल्स रेट या उनका जो हार्ट रेट होता है वो नॉर्मल लोगों के मुकाबले कम रहता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने जो व्यान वायु है उसको व्यायाम दिया और प्रॉपर रेस्ट किया। इसलिए केवल अगर कोई व्यायाम करते रहेगा और रेस्टिंग बहुत कम कर देगा तो आप देखोगे कि उनको हार्ट रिलेटेड तकलीफ या फिर breathing related problem, chest pain, इस तरह की तकलीफ होनी शुरू हो जाएगी। इसलिए 2 घंटे के ऊपर जो भी एक्टिविटीज़ होती है उसमें लोग थोड़े से जूस, शरबत, पानी या फिर सॉल्ट या फिर सॉल्ट की जो पिल्स होती है वो खाते हुए आपको मिल जाएंगे। पर जो ये इंड्योरेंस, ये जो एथलीट होते हैं कि एक ही एक्टिविटी को बहुत लंबे टाइम तक करते हैं, या आयुर्वेद के शब्दों में कहें तो बहुत ज़्यादा व्यान वायु को करते हैं, उनको भी प्रॉपर नरिशमेंट ये सब होने के बाद भी आगे जाके या तो उनको पेस मेकर लगाना पड़ता है या अरिथमिया जैसी उनको तकलीफ होने लग जाती है कि हार्ट रेट ऊपर नीचे होने लग जाती है। तो व्यानो अतिगमन, बहुत ज़्यादा व्यायाम किया तो व्यान वायु बिगड़ेगी। दूसरा शब्द वाग्भट जी कहते हैं ध्यान। अब कोई बोलेगा अच्छा ध्यान करने से व्यान वायु बिगड़ जाती है। यहाँ पे ध्यान शब्द का मतलब है अति चिंता। तो ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, बहुत ज़्यादा उनके दिमाग में खटपिट ये सब चालू रहता है, ये भी व्यान वायु की बिगड़ने का कारण है। होता क्या है, जब भी, भी आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं तो आप चाहे भले घर में एसी में बैठ के मस्त फ्रिज का एकदम जूस वूस पी रहे हो, पर आपका दिमाग ये जो कंटिन्यू खटपिट चालू है, स्ट्रेस लेवल जो आपके दिमाग पे बढ़ा हुआ है, उस टाइम पे भी आपका दिमाग काम कर रहा है, उसको कंटिन्यू ब्लड सप्लाई चाहिए, कंटिन्यू ऑक्सीजन और नरिशमेंट चाहिए दिमाग के जो आपकी दिमाग के जो न्यूरॉन्स हैं उनको। तो अगर ये बहुत ज़्यादा मात्रा में हुआ तो भी आपकी व्यान वायु, चाहे भले आप घर में बैठ के रेस्ट कर रहे हैं, उसके ऊपर एक्स्ट्रा लोड पड़ता रहेगा और उसके बिगड़ने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तभी तो रस धातु की जो बीमारी कही गई है, रसवाहिन्या दुष्यंती चिंतानाथ अति चिंतनाथ, कि अति चिंता करने से रस धातु खराब होती है और रस धातु खराब होने पर या तो आदमी मोटा हो जाएगा या पतला हो जाएगा, उसको खून की कमी होने लग जाएगी, श्वास के रोग होना, खाने में टेस्ट ना आना, आलस बहुत ज़्यादा आने लग जाना, शरीर में सूजन आना, ये सारे के सारी बीमारियां रस धातु की होती है। ये रस धातु क्यों खराब होती है? अति चिंता से। ये अति चिंता में खराब करने वाला फैक्टर कौन है? व्यान वायु। तो जब जब व्यान वायु बिगड़ेगी रस धातु का क्षय होगा और रस धातु रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां आपको देखने मिलेगी। आगे वो शब्द कहते हैं क्रीड़ा विषम चेष्टा, कि ऐसे लोग जो बहुत स्पोर्ट्स खेलते हैं या कुछ विषम चेष्टा जैसे कि आप फुटबॉल खेल रहे हैं या कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं जिससे कि बार बार कोई फिक्स मसल्स या फिक्स जॉइंट पे इम्पैक्ट हो रहा है तो भी व्यान वायु बिगड़ेगा। इसलिए आप स्पोर्ट्स इंजरी बहुत ही कॉमन आपने देखी होगी कि शोल्डर डिसलोकेट हो गया या कोई मसल्स टीयर हो गया, हैमस्ट्रिंग इंजरी हो गई या फिर नी रिप्लेसमेंट कराना पड़ा, तो कोई भी या फिर बहुत ज़्यादा जो डांस वांस करते हैं उनके कई बार जॉइंट के रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। ये सारे के सारे फैक्टर व्यान वायु के खराब होने के कारण होते हैं। वाग्भट जी कई सारी एक्टिविटीज़ के बाद अब खान पान की बात करते हैं। तो पहले श्लोक में तो उन्होंने बता दिया कि भाई आप बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करेंगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या उटपटांग कुछ करेंगे, एक ही जॉइंट या कुछ फिक्स मसल्स पे आप ज़्यादा लोड देते रहेंगे तो आपके शरीर में व्यान वायु बिगड़ेगी। अब वो बोलते हैं कुछ विशेष टाइप के खान पान हैं उनसे भी आपका व्यान वायु बिगड़ेगा। तो पहले वो कहते हैं विरोधी अन्नपान, कि ऐसे लोग जो कि विरुद्ध आहार खाने का काम करते हैं उनकी व्यान वायु सबसे ज़्यादा बिगड़ेगी। अब ये विरुद्ध भोजन क्या हुआ या विरुद्ध खान पान क्या हुआ? तो जैसे कि लोग सुबह उठते हैं, उठने के बाद उन्हें चाय चाहिए, चाय जिसके अंदर दूध है, उसके साथ उन्हें बिस्किट या फिर उपमा, पोहा, ठेपला, फाफड़ा, गाठिया, ब्रेड पाव, ब्रेड पाव के अंदर भी उसके अंदर जैम लगा हुआ, तो दूध वाली चाय और उसके अंदर कुछ नमा नमक वाला आइटम, मसाले वाला आइटम, इस तरह की जो चीज़ें खाना है वो विरुद्ध आहार हुआ। तो ऐसे लोग जो खाएंगे तो उनका व्यान वायु खराब होगा। फिर कई लोग जिनको गर्म ठंडा खाने या रहने की आदत है कि एसी में थे और तुरंत बाहर का टेम्परेचर बहुत गर्म था, तुरंत बाहर निकल गए, पाँच मिनट धूप में रहे, फिर एसी में आ गए, ये ठंडा गर्म ठंडा गर्म, ये व्यान वायु खराब करेगा। या कई लोग डोसा खाते हैं तो डोसा या चाइनीज़ एकदम गर्म और उसके ऊपर से या तो कोल्ड ड्रिंक पी लेंगे या चाइनीज़ जैसे आइटम खाने के बाद गर्मा गर्म खाना, भेल पूरी उरी पराठा, ये सब खाने के बाद खाने के एंड में वो खाएंगे स्वीट डिश या फिर आइसक्रीम। तो ये सारी की सारी चीज़ें आयुर्वेद में विरुद्ध कही गई हैं और ऐसा कहा गया है कि अगर आप विरुद्ध आहार करेंगे, रॉन्ग फूड कॉम्बिनेशन या रॉन्ग लाइफस्टाइल आप रखेंगे, ठंडा गरम ठंडा गरम, तो ये व्यान वायु बिगाड़ेगा। क्यों? क्योंकि गर्म चीज़ें जो है शरीर को खोलने का काम करती है, डायलेट करती हैं चीज़ों को, और ठंडी चीज़ें सिकोड़ देती हैं। तो ये हर चीज़ गर्म खाया खुल गया, ठंडा खाया सिकुड़ गया, खुल गया सिकुड़ गया, तो ये काम तो व्यान वायु का ही है। तो आप अपोजिट फूड कॉम्बिनेशन खाएंगे आपको तकलीफ होगी। फिर एक और विशेष चीज़ उन्होंने कहा है, रुक्ष आहार। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा रूखा सूखा खाते हैं, अब आजकल ऐसे ज़्यादा पेशेंट मिलते नहीं, बट फिर भी कई लोग हैं, जैसे कि जो लोग जिनको रोज़ नीम के पत्तों का जूस पीने की आदत है, या ऐसे लोग जो कि उपवास अच्छा है पर उपवास के नाम पे ज़बरदस्ती फास्टिंग करने बैठे हैं तो उनको तकलीफ़ करेगा। या सूखा चना, सूखा भेल, या जिनको तेल और घी से बहुत नफरत है कि नहीं नहीं तेल घी से तो हार्ट अटैक आता है, तेल घी से तो ब्लॉकेज हो जाता है, और ऐसा ऐसा मानते हैं, और वो भर भर के सूखी रूखी चीज़ें खाते हैं, तो ऐसे सारे लोगों के शरीर में ड्राइनेस, रुक्ष गुण बढ़ जाएगा और आपके शरीर में व्यान वायु बिगड़ के पूरे शरीर के रोग होने लगेंगे। महर्षि वाग्भट खान पान की गलती के बाद अब वो बताते हैं कुछ दिमाग की गलतियां। तो एक तो उन्होंने पहले क्या क्या लाइफस्टाइल गलतियां हो सकती वो बताया, फिर खान पान की कौन सी गलतियां व्यान वायु खराब कर सकती है। अब तीसरा कारण बोलते हैं कि हर्ष और विषाद। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइट हो जाते हैं उनका, और ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा विषाद, बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाते हैं, बहुत जल्दी दुखी हो जाते हैं, बहुत जल्दी सैड हो जाते हैं, कोई भी चीज़ को संभाल नहीं पाते हैं, तो बहुत ज़्यादा खुशी, एक्साइटमेंट, मज़ा, वो भी व्यान वायु की वाट लगा देगा। और बहुत ज़्यादा दुखी, सैड, एकदम ही ज़्यादा डिप्रेस हो जाना, डाउन हो जाना, ये दो की दोनों कंडीशन में आपके शरीर में व्यान वायु बिगड़ जाएगी। तो फिजिकल कुछ एक्टिविटीज़ की गलतियां, खान पान की विरुद्ध आहार और ड्राई सूखी रूखी चीज़ें ज़्यादा खाना, वो गलतियां, और इमोशनल 19-20, बहुत ही ज़्यादा जब अच्छा टाइम आया तो और अपन तो आग लगा डालेगा, और ख़राब टाइम आया तो दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है, इस टाइप की जो चीज़ें करने लगते हैं उनके शरीर में व्यान वायु बिगड़ जाती है। अब क्या क्या बीमारियां होगी, तो वो बोलते हैं कि अगर व्यान वायु आपकी बिगड़ गई तो पूरे शरीर वाले जो रोग हैं वो आपको देखने मिलेंगे। उसके लिए श्लोक भी उन्होंने दिया है, क्रुद्धस्य व्यान कुरुते रोगान प्रायशः सर्वदेहगान, कि पूरे शरीर वाली बीमारी जैसे कि बुखार पूरे शरीर में आता है। अब ऐसा तो है नहीं कि बुखार मेरे को बस केवल ये छोटी सी उंगली में बुखार आया इसकी दवा दे दो, बुखार आएगा पूरे शरीर में आएगा। खून की कमी हो जाना, इस तरह की बीमारी आपको देखने मिलेगी, या जो पूरे शरीर में होने वाले चर्म रोग हैं, स्किन डिसऑर्डर है, उस तरह की बीमारी, डायबिटीज़ जैसे जो रोग हैं वो आपको देखने मिलेंगे अगर व्यान वायु बिगड़ गई कि पूरे शरीर का ब्लड शुगर लेवल बढ़ा है, पूरा शरीर ही सूखने लग गया है, मसल्स वेस्टिंग होने लग गई है, सारे शरीर का पूरे का पूरा शरीर सूख के एकदम ऐसा होते जा रहा है, या पूरे शरीर में सूजन आने लग गई है, ये सभी की सभी बीमारियां, चर्म रोग, ये सब ये व्यान वायु के खराबी होने पे, या ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा डाउन होना, पल्स रेट बहुत बढ़ जाना, पल्स रेट डाउन हो जाना, ऐसे के साथ शुगर लेवल अप डाउन होते रहना, ये सारी के सारे रोग व्यान वायु के कारण होंगे। पुंसत्व उत्साह बल भ्रंश, पुंसत्व मतलब जो आपका एक एनर्जी होता है, या जो मेल्स में इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी जो बीमारी देखने मिलेगी। अब इरेक्टाइल डिसफंक्शन में भी क्या होती है, तो जो आपका पेनिस है या फिर जो आपका लिंग है, शिश्न है, वो भी क्या है, एक मसल्स है, उसके अंदर ब्लड सप्लाई जाने पे इरेक्शन होगा, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगा तो इरेक्शन डाउन हो जाएगा। तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी तकलीफ होना, या कोई सभी में बल ताकत फील नहीं होना, चक्कर आना, बॉडी बहुत कमज़ोर लगना, इस तरह की सारी बीमारियां आपको देखने मिलेगी। तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन का ट्रीटमेंट में भी आयुर्वेद में बोला गया है कि दो टाइम पे दवा दे दो, एक या जिनको भी सेक्सुअल तकलीफें होती हैं उनको कहा है दो टाइम पे आपको दवा पेशेंट्स को लेनी चाहिए। एक अपान काल मतलब खाना खाने के पहले खाली पेट, और खाना खाने के बाद, ताकि व्यान वायु भी ठीक हो और अपान वायु भी ठीक हो। चलो तो अब करें क्या, अगर पूरे शरीर की बीमारी है, व्यान वायु बिगड़ गई, अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? तो ऐसे लोग जो ये सोच रहे हैं कि बस कोई एक गोली बोलो, दवा का नाम बोलो, बस ये सब प्रवचन हमको कहानी वानी मत सुनाओ। ऐसे लोग जिनको ये चाहते हैं बस मुझे दवा का नाम बोलो, ये सब हमें जानने की ज़रूरत नहीं है, वो अच्छा होगा कोई दूसरे चैनल पे जाकर आप वीडियोस देखें जहाँ पे हर बीमारी की दवा बोली जाती है। यहाँ पे आप व्यान वायु समझेंगे ही नहीं और आप बोलेंगे अच्छा ब्लड प्रेशर के लिए अर्जुन छाल ले लेते हैं, वेरी गुड, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है अश्वगंधा खा लेते हैं, अच्छा मसल्स वीक हो रही है शतावरी खा लेते हैं। इस तरह का अगर आप ट्रीटमेंट में रहेंगे तो ना तो आपको आयुर्वेद समझ में आएगा और नहीं आपको रिजल्ट मिलेगा। तो व्यान वायु का ट्रीटमेंट क्या होगा? तो व्यान वायु दो तरीके से आपके शरीर में खराब होगी।
पहला तरीका होगा कि व्यान वायु बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गई है, ठीक, और दूसरा व्यान वायु बहुत ज़्यादा मात्रा में कम हो गई है। ये दो ही तरीके से बीमारी होगी, या आम बोलचाल की भाषा में बोले तो या तो आपके बॉडी में ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है, ब्लॉकेजेस हो गए हैं, जिसके कारण व्यान वायु अपना प्रॉपर काम नहीं कर रही है। एक ये तरीके से व्यान वायु बिगड़ जाएगी, और दूसरे तरीके से कि व्यान वायु कुछ ज़्यादा ही काम कर रही है, कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है। ये दो तरीके से बीमारी होगी। तो इन दोनों बीमारियों में क्या कर सकते हैं वो जान लेते हैं। ऐसे लोग जिनके शरीर में व्यान वायु बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गई है, ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, हमेशा गाड़ी वाड़ी चलाते रहते हैं, बहुत लंबी लंबी जर्नी करते हैं, या फिर कोई आदमी है जो कि बेलापुर में, विरार विरार में रहता है और दो घंटा ट्रैवल करके चर्च गेट आता है, या कई लोग ऐसे हैं कि इस तरह का उनका बिजनेस या काम है कि फ़्लाइट से कभी दिल्ली, बेंगलोर, चेन्नई या विदेशों में हमेशा ट्रैवल ही करते रहते हैं। तो ट्रैवलिंग के टाइम पे भी आपके शरीर में ये जो घूमना है यहाँ से वहाँ, व्यान वायु बिगड़ेगी, ठीक। या ऐसे लोग जो बहुत रूखा सूखा खाते, उपवास करते हैं और व्यान वायु बिगड़ने के कारण उनका शरीर सूखने लग गया है, मतलब व्यान वायु बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो ट्रीटमेंट में आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले क्योंकि ये जो वायु है पूरे शरीर में घूमने वाली वायु है, इसका ट्रीटमेंट भी पूरे शरीर का करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अभ्यंग, तेल मालिश, वो भी खास करके पूरे शरीर में। ये नहीं कि थोड़ा सा तेल लिया मैंने सिर पे लगा लिया या सोते समय पैर के तलवे पे मालिश कर दी व्यान वायु ठीक हो गई, नहीं। व्यान वायु जब बीमारी करती है तो पूरे शरीर की बीमारी करती है, और व्यान वायु बढ़ने के कारण अगर आपका शरीर कम होने लग गया है, कमज़ोर होने लग गया है, वेट लॉस होने लग गया है, बॉडी में ताकत फील नहीं होती, एनर्जी फील नहीं होती है और शरीर की मसल्स सूखती जा रही हैं, ये कंडीशंस में है तो आप तेल मालिश चालू कीजिए, क्योंकि अभ्यंग करने से आपकी पूरी बॉडी की जो व्यान वायु है वो कंट्रोल होने में मदद मिलेगा। दूसरा काम आप ये कर सकते हैं कि व्यान वायु के काम को कंट्रोल कर दीजिए। कैसे? व्यान वायु पूरे शरीर में घूमती है, ठीक है, आंख को बंद चालू करना, शरीर के सारी चीज़ों को खोलना बंद करना, ये डिपार्टमेंट है। तो ऐसे टाइम पे ध्यान करना, मेडिटेशन करना या योग निद्रा टाइप के जो एक्सरसाइजेस होते हैं, योग निद्रा में आप क्या करते हो, लेट जाते हो आंख बंद करके और शांत डले रहते हो, ठीक है, पूरी बॉडी पे आप अपना ध्यान रखते हो। तो ऐसे टाइम पे व्यान वायु को शांत करने पे, कंट्रोल करने में आपको बहुत अच्छे से मदद मिलेगी। व्यान वायु के, व्यान वायु की चिकित्सा में एक और चीज़ आप कर सकते हैं कि खाना खाने के बाद कोई भी चिकने आइटम खाना, ताकि जो व्यान वायु रूक्ष गुण के ड्राइनेस के कारण बहुत बढ़ती है। आप में से लोग जो एसी वेसी में बहुत रहते हैं और शरीर सूखते जा रहा है, ड्राई होते जा रहा है, कमज़ोर होते जा रहा है, बीपी डाउन हो जाता है, तो ऐसे टाइम पे चिकना आइटम अगर आप इंट्रोड्यूस करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जैसे कि खाना खाने के बाद एक चम्मच घी खाना, उसमें दो चुटकी सेंधा नमक डाल के, ये एक बहुत अच्छा तरीका है। या आप में से जो प्योर वात वाले लोग हैं जिनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है और शरीर सूख रहा है, व्यान वायु के बहुत ज़्यादा बढ़ने के कारण वो एक चम्मच घी ले सकते हैं।
जिनको ठंडी बहुत ज़्यादा लगती है वो खाना खाने के बाद एक चम्मच एरंड का तेल या जिसको कैस्टर ऑयल बोलते हैं और थोड़ा सा दो चुटकी सुंठ जिंजर पाउडर डाल के ले सकते हैं। तो गर्मी वाले या तो आप तेल ले लो दो चम्मच नारियल का या फिर घी ले लो, और जिनको ठंडी बहुत लगती है वो एरंड का एक चम्मच तेल या तिल का एक चम्मच तेल आप ले सकते हो व्यान वायु की रुक्षता ड्राइनेस कंट्रोल करने के लिए। ऐसे लोग खाना खाने के बाद शतावरी जैसी औषधियाँ भी ले सकते हैं, क्योंकि शतावरी बहुत चिकनी होती है नेचर में, तो जिनकी मसल्स बहुत लॉस हो रही है या फिर वजन बहुत कम हो रहा है, व्यान वायु के कारण बहुत ज़्यादा डर लगने लग गया है, हार्ट रेट धक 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 होता है, ऊपर नीचे होता है, ऐसे लोग खाना खाने के बाद आधा चम्मच शतावरी, आधा चम्मच अश्वगंधा सुबह शाम थोड़ा सा घी मिलाकर खा सकते हैं। ये भी टेक्निक है। और जो लोग वेट गेन करना चाहते हैं व्यान वायु के कारण, जिनका शरीर सूख गया है, कमज़ोर हो गया है, वो खाना खाने के बाद एक चम्मच च्यवनप्राश जैसे आइटम की रोज़ सुबह शाम या फिर दोपहर के खाने के बाद या सुबह के नाश्ते के बाद अगर आप एक चम्मच च्यवनप्राश भी खाते हैं तो ये आपके शरीर को ताकत देने का काम करेगा। जो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ बहुत ज़्यादा व्यान वायु है उसे कंट्रोल करने का काम करेगा। एक और लास्ट कमाल की चीज़ हो सकती है कि खाना खाने के बाद एक से दो चम्मच अनार का जूस, उसमें पंद्रह बीस मुनक्का डालकर खाने के बाद आप लेते हैं तो भी जो वायु प्योर व्यान वायु बढ़ी है, जिसके कारण ड्राइनेस है, शरीर सूख रहा है, कमज़ोर हो रहा है, हार्ट बहुत हार्ट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ बढ़ जाता है, पल्स ऊपर नीचे होती है, उसमें मदद करेगा। दूसरा तरीका व्यान वायु बिगड़ने का कारण है ऑब्स्ट्रक्शन के कारण। ठीक, ऑब्स्ट्रक्शन के कारण ऐसे लोग कि जो व्यान वायु को उसका काम ही नहीं करने देते, मतलब ऐसे लोग जो खा के सोते हैं, हमेशा एसी पंखे में डले रहते हैं, किसी भी टाइप की फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, कोई भी टाइप का व्यायाम नहीं करते हैं, उनके केस में ऑब्स्ट्रक्शन वाला ज़्यादा चीज़ देखने मिलेगा। पहला वाला केस क्या था, वैसे लोग उपवास बहुत करते होंगे, बहुत ट्रैवल करते होंगे, रात में जागते होंगे या फिर स्पोर्ट्स एक्टिविटी बहुत करते होंगे और खान पान कम करते होंगे, तब व्यान वायु प्योर वात प्रकोप के कारण उनको तकलीफ देखने मिलेगी। दूसरे लोग ऐसे होंगे जो कि बिल्कुल भी एक्टिविटी नहीं करते होंगे, केवल खा के सोना, कभी व्यायाम नहीं, वॉकिंग भी मुश्किल से, अगर आधा किलोमीटर भी चलना है तो रिक्शा या फिर गाड़ी इसमें बैठ के चलने वाले लोग, ऐसे लोगों को ऑब्स्ट्रक्शन वाली तकलीफें ज़्यादा होगा कि बॉडी में व्यान वायु को उसका काम नहीं करने मिल रहा है, ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है और उस ऑब्स्ट्रक्शन के कारण आपके शरीर में शुगर लेवल बढ़ रहा है या ब्लड प्रेशर बढ़ने का काम हो रहा है या आपके बॉडी में ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, आपके हार्ट में ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, इस तरह की तकलीफ होगी। तो जो बहुत ज़्यादा एक्टिविटी कर रहे थे उनके लिए रेस्ट और वो सब डिपार्टमेंट ठीक था। आप लोग के लिए जो बिल्कुल भी एक्टिविटी नहीं करते उनको व्यान वायु बढ़ाने की, व्यान वायु के काम को ठीक करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में व्यायाम करना एक बहुत अच्छी एक्टिविटी होगी, खास करके संपूर्ण शरीर जिसमें पूरा शरीर इन्वॉल्व होता है उस तरह के व्यायाम, जैसे कि सूर्य नमस्कार जैसी चीज़ें आप अगर रोज़ सुबह खाली पेट तीन से छः सूर्य नमस्कार करते हैं।
तो पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, व्यान वायु सुधरेगी और आपको जो तकलीफ़ें हैं कम होने में मदद मिलेगी। एक और चीज़ है लंबे वॉक करना, 20-20 मिनट के, 40 मिनट के या एक एक घंटे के आराम से स्पीड में। अगर आपको आदत नहीं है तो 15-20 मिनट से शुरू करके फिर आप बढ़ा सकते हो, जिसको आज आम बोलचाल की भाषा में कार्डियो बोलते हैं। तो कार्डियो जैसी एक्सरसाइजेस हल्की धीरे सी पेस में आप कर सकते हो ताकि पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़े, या आयुर्वेद के शब्दों में कहें तो व्यान वायु अपने काम करने में उसको मदद मिले और वो ब्लॉकेजेस ओपन होने में मदद मिले। ऐसे लोग जिनको मांस क्षय, मसल्स वीक हो रही है व्यायाम न करने के कारण, तो किसी भी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिकुड़ना फैलना, सिकुड़ना फैलना, ये डिपार्टमेंट, ये चाहे आपकी हाथ की मसल्स हो या फिर बॉडी की कोई भी मसल्स हो, तो ऐसे में वजन उठाने वाले जो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग टाइप के व्यायाम हैं, आप वो अपने नज़दीकी जिम में या किसी भी व्यायाम उसमें जाके किसी ट्रेनर के अंडर में कर सकते हो। ब्लॉकेज के कारण व्यान वायु बिगड़ी है तो सिंपल सी बात, व्यान वायु कॉम्बिनेशन किसका है, वायु प्लस आकाश का। तो ऐसे टाइम पे उन सभी लोगों के लिए 24 घंटे में एक बार खाना खाना या इंटरमिटेंट फास्टिंग आज जिसको बोलते हैं कि 24 घंटे में केवल दो बार ही खाना खाना, सुबह 11 बजे एक खाना खा लिया, शाम को 5 बजे खाना खा लिया, बस, बाकी टाइम उपवास करना, या हफ्ते में 6 दिन तो दो बार खाना खाना पर एक दिन ऐसे उपवास कर लेना। उपवास मतलब ये नहीं कि आप साबूदाना का वड़ा, खिचड़ी, फ्रूट, फरसान वरसान, क्या बोलते हैं कि उपवास वाला भजिया वजिया ये सब खा रहे हैं। उपवास मतलब प्योर उपवास, कोई जूस नहीं, कोई फल नहीं, कुछ नहीं, केवल पानी। तो जब आप स्पेस देंगे, खाली होने का जगह देंगे आपके शरीर को, तो आप देखेंगे आपका ब्लड शुगर लेवल, बीपी कम होगा। क्यों? क्योंकि व्यान वायु को जो ऑब्स्ट्रक्शन जो हुए हैं आपके चैनल में, वो ऑब्स्ट्रक्शन क्लियर करने में मदद मिलेगा। ध्यान रखिए, व्यान वायु का एक काम है स्रोतो विशोधन, मतलब चैनल्स को क्लीन करना। तो जब आप उपवास करेंगे, व्यान वायु आपकी अच्छे से फंक्शन करेगी और जो भी गंदगी है उसको निकालने का काम करेगी। और जो बीपी, शुगर ये सब बढ़ा है, ब्लॉकेज है, बहुत ज़्यादा पसीना आने की तकलीफ़ है, बॉडी जिनकी बहुत गीली रहती है, बहुत जल्दी जो डर जाते हैं, उन सारे लोगों को ये सारी चीज़ें फ़ायदेमंद रहेगी। और ऐसे लोग मेडिसिन के लिए दो चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं। पहला तो है पान, जो व्यायाम व्यायाम नहीं करते हैं, व्यान वायु जिनके चैनल में जिसमें ऑब्स्ट्रक्शन है, ब्लॉकेज है, पान एक कमाल की चीज़ है जो कि तीखी, कड़वी, कसैली टेस्ट की होती है, गर्म होती है और वो सारे चैनल्स को ओपन करने का काम करती है। तो ऐसे लोग जो व्यायाम नहीं करते हैं, मोटे हैं और बीपी वीपी जिनका बढ़ने की तकलीफ़ है, शुगर लेवल बढ़ने की तकलीफ़ है, खाने के बाद अगर आप प्लेन पान खाते हैं, उसके अंदर थोड़ा सा आप चाहिए तो चूना मिला सकते हैं, थोड़ी सी सौंफ, लौंग, इलायची, बस, इसके अलावा और बाकी कुछ भी नहीं। लौंग, इलायची, सौंफ और एक पान का पत्ता। ये खाने के बाद अगर आप चबा चबा कर खाते हैं तो ये भी आपके चैनल्स को ओपन करने का काम करेगा, व्यान वायु के काम को सुधारेगा। और अगर आपको मेडिसिन ही चाहिए तो गिलोय, हरड़ और सोंठ, ये कॉम्बिनेशन भी एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन, ये कॉम्बिनेशन भी एक बहुत अच्छा दवा रहेगा कि गिलोय तीन पिंच, सौंठ एक पिंच और हरड़ दो पिंच, इस टाइप का कॉम्बिनेशन ले सकते हो। हरड़ दो पिंच, सौंठ एक पिंच, गिलोय तीन पिंच। इसको शहद में मिला के खाना खाने के बाद आप खाएंगे तो जो भी बॉडी की ब्लॉकेजेस है उसे ओपन क्लियर होने में मदद मिलेगी और व्यान वायु का फंक्शन ठीक होगा। और लास्ट ऐसे लोग जो बोलते हैं कि ठीक है हमें कोई तकलीफ नहीं है, व्यान वायु को सब कुछ समझ में आ गया कि पूरी बॉडी की बीमारी को ये ठीक करने का काम करता है, हम हेल्दी हैं, स्वस्थ हैं, हम क्या करें। अगर आप स्वस्थ हैं, आपको कोई बीमारी नहीं है, फिर भी आप व्यान वायु को अच्छा बना के रखे रहना चाहते हैं तो ऐसे में आप रोज़ अभ्यंग ऑयल मालिश करना, रोज़ 20 से 25 मिनट या 40 मिनट तक व्यायाम करना, 24 घंटे में दो बार खाना खाना और खाना खाने के बाद अगर 10 से 15 मिनट का आप वॉक भी रखते हैं तो ये सारी चीज़ें व्यान वायु को ठीक करने में आपकी मदद करेगी। तो व्यान वायु के बारे में ये विश्लेषण आपको कैसे लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। कई सारी मुद्राएं भी होती हैं, जैसे इस तरह करके मुद्राएं हैं जो कि व्यान वायु के लिए की जाती है, वो भी आप कर सकते हैं, या यूट्यूब पे इसके लिए बहुत सारे लोगों के वीडियोस मिल जाएंगे। तो ये तो था व्यान वायु का विश्लेषण आयुर्वेद के शब्दों में, जिसको मैंने कोशिश की थोड़ी अगर आसान भाषा में आपको समझा सकूं। आपको कैसे लगा और कौन से टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।